हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं kachhe kele की सब्ज़ी। kachhe kele की सब्ज़ी खाने में जितनी tasty होती है उतनी ज़्यादा लाभदायक होती है हमारे शरीर के लिए। kachhe kele की सब्ज़ी बनाने के लिए पहले से हमने सबसे पहले क्या किया, kachhe kele लिए हैं, उसको अच्छे से छील लिया है, उसके छिलके को उतार लिया है और उसके बाद हम उसको छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। उसके हम हमने ज़्यादा बड़े पीसेस करने हैं, ना ही ज़्यादा छोटे पीसेस करने हैं। इस तरह से मैंने उसको काट लिया और हल्का सा बीच में चीरा लगा लिया ताकि हमारी जो सब्ज़ी का रस है, मसाले इसके अंदर भी अच्छा आसानी से चले जाएँ। इस तरह से सारे केले मैंने छील लिए हैं। इसके बाद हमने क्या करना है, इन केलों को हम पहले डीप फ्राई करेंगे ताकि थोड़े से क्रिस्पी हो जाए। केलों को पकने में बहुत ही कम समय लगता है, लेकिन इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए और इसको tasty बनाने के लिए हमने हल्का सा डीप फ्राई किया है इसको। दो मिनट डीप फ्राई करने के बाद जब हमारा बनाना जो है वो लाइट गोल्डन कलर के हो जाएँगे तो हम उसको तेल से निकाल लेंगे और उसके बाद हमने उसकी करी रेडी करनी है। करी रेडी करने के लिए मैंने क्या किया, तेल में थोड़ा सा जीरा डाला है और एक बड़ी इलायची जो काली वाली उसको क्रश करके डाल दिया थोड़ा सा, और एक लाल मिर्च डाल दी और दो तेज़पत्ता छोटे थे मेरे वो डाल दिए। इसके बाद ये मसाले जब पक जाएँगे तो हमने इसमें ऐड करना है चॉप्ड ऑनियन। चॉप्ड ऑनियन मैंने पहले से काट के रखा था, ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें ऐड कर दिया और इसको मैं हल्का सा पकाऊँगी एक दो मिनट तक। जब तक हमारे ऑनियन ट्रांसपेरेंट रेड हो रहे हैं, हमने साइड बाय साइड क्या किया, इसका मसाला रेडी कर लिया है। मसाले मैंने क्या किया, सबसे पहले एक चम्मच गार्लिक पेस्ट लिया था, मैंने पहले से पीस के रखा था उसको। ये देखिए प्याज हो रहे हैं हमारे, तब तक हमने गार्लिक पेस्ट लिया, उसमें हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डाल दिया है। और अब मैंने क्या किया, जैसे ही हमारे प्याज ट्रांसपेरेंट रेड कलर के हो जाएँगे, हमने ये मसाले उसमें ऐड कर देने हैं। जब इन मसालों को ऐड करेंगे अच्छे से, और साथ ही क्या करेंगे, हम दो चम्मच उसी कटोरी में दो चम्मच पानी डाल के जो हमारा मसाला लगा हुआ था साफ़ करते उसी में डाल देंगे। ये देखिए थोड़ा सा डाल दिया मैंने, मसाला डालने के बाद थोड़ा सा पानी भी डाल दिया, इसमें ऐड कर दिया। और अब तक मैं इनको पकाऊँगी दो तीन मिनट तक इन मसालों को धीमी आंच पे, ताकि हमारे जो मसाले वो पक जाए। मैंने क्या किया, उससे पहले मैंने नमक भी डाल दिया साथ साथ, मसाले जो हैं नमक के साथ साथ पक जाएँगे। दो तीन मिनट तक मैंने इसको ऐसे ढक के और बिना ढक के अच्छे से चलाते हुए पकाया है। दो तीन मिनट बाद आप देखें टमाटर जो पेस्ट हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हमने क्या करना है, इसमें हम ऐड करेंगे चॉप्ड ऑन टमाटो। टमाटर हमने एक लाल टमाटर लिया, उसको हमने काट के ऐड कर दिया इसमें। जब हमारे टमाटर पक जाएँगे उसके बाद हमने जो डीप फ्राई करके केले पकाए थे उसको ऐड कर देंगे हम। केले जो हमारे ऑलमोस्ट पक चुके थे जब हमने डीप फ्राई किया था, लेकिन हम इसके अंदर जो है नमक और मसाले का स्वाद भी चला जाए, इसलिए हम इसको दो तीन मिनट तक मसालों के साथ पकाएँगे। जब दो तीन मिनट तक हमारे मसाले के साथ पक जाएँगे केले, तो हमने क्या करना है, एक आधा चम्मच गरम मसाला लेना है और उसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से चला देंगे। हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। ऊपर से हमने क्या किया, थोड़ा सा हरा धनिया इसको गार्निश कर दिया, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे। मैंने हरा धनिया डालने के बाद ये देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बनके रेडी है। इसको आप रोटी या पराठे के साथ खाएं, ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है खाने में। आप भी बनाएं और बताएं कमेंट में कैसी लगी सब्ज़ी आपको। Thank you.